कहते हैं ना यत्र नारी पूध जनते सम्थिंग सम्थिंग देवता इसका आर्थ जानते हो बांगडू हां लड़की को पूजोगे तो राखी बांदेगी पटाओगे तो शादी कर लेगी यही है ना अंकल पाप रहे हैं कमाल है सर इसके लाइफ के कॉंसेप्स बहुत क्लिय क्लियर कर दूंगा अंकल से कुछ संसकार सीखो सारी सर मैं उतना भी महान नहीं हूँ मैंने ओटी में खोटी गार दी अब अपनी वाइफ को लेने आया हूँ मेरे स्वामी आगे तुझे कुछ नहीं खाना अरे क्या हो गया ऐसे सच दच रही है मानो कुछ लड़का देख में आने वाला हो भाई टक्रू आया है ना ऐसा मत बूल मेरे लिए तो आज भी हीरो है काई का हीरो हीरो चपडगंजू तो लगता है अभी तुसके सब घर जा पाइपलाइन्स के लिए आठ करोर सेंक्शन करवाए अब आपको पीने के पानी के लिए यहां वहां भटकना नहीं पड़ेगा मेट्रो का काम भी जल्स चुरू होगा मैडम की प्रेस वालों के साथ मिटिंग है आप लोग जा सकते हैं मेले मैडम आई लव यू यह कुट्टे की दूम यहां मैं आपका सच्छा फैन हूं मैडम आपके लिए यह फूल लेकर आया हूं तुसे जाने दे मैडम का लवर है यह सारे काम साथ में करते हैं डीटेस ब लग जाई है मैडम महान है मारी डालोगी क्या नाम है गनेश उर्व गना गनेश करते क्या लाल तुम्हें पटा रहा हूं तुम्हें नहीं लेगता कुछ ज्यादा ही फ्रैंक हो मैं तो बच्पन में इससे भी ज्यादा फ्रैंक था तुम बच्पन में क्यों नहीं मिली मु भूल गई, तुमने हमारी कॉल्नी में आके हमसे प्रॉमिस किया था मैं कब आई वहाँ पर, आई थी, पिछले इलेक्शन में शास्थिर कॉल्नी आए थी या नहीं आई थी, एक ओपन जीप में आए थी ना, हां, तो क्या तुमने कहा प्यारी नागरी को कहा था ना कहा होगा कहा था तुम सब मेरे हो कहा था ना हाँ तो उसी दिन से मैं तुम्हारा हो गया अब्वे वो मैंने तेरे को पर्सनल कहा था क्या वो सब मैंने जानता मैंने तो पर्सनल ही ले लिया ना तेरी तो सब देख रहे हैं तुम्हें बाद मैं देखती हूं तुझे साला लुच्चा लफ आंगा कहीं का अरे मैडम लव यू चपल से मारूंगी तुझे आपका सबसे बड़ा फैन हूं माल डालो उसने रेप किया है फासी तो वो नहीं चाहिए मेरा आज काम खतम होगा आप चले चाचु मुझे केस करना किस पर केस करेगा उस एमेले पर करेगा हाँ मेरा कॉल अटेंड क्यू नहीं करती अब ये भी कोई बात हुई अरे साइकल की चोरी पर केस हो सकता है उसने तो मेरा दि चुडा लिया है केस तो बनता हिए कोई कलम लागों नहीं होती है अज 28 जनवरी को महिमा रेप एंड मर्डर केस की फाइनल हीरिंग होने जा रही है जनता महिमा को सपोर्ट करने के लिए अदालत के बाहर प्रोटेस्ट कर रही है अब देखने वाली बात ये है कि अदालत विरेंद्र को सजा देती है या फिर उसे इस केस से बाईज़त परी करती है क्योंकि विरेंद्र बिजनस्मेन प्रसाद कुमार के बेटे हैं मेडम हमारे वकील साब अभी तक नहीं आ है मूर्ती जी अब तक लॉयर क्यों नहीं आया मैंने सुबह से उनको कई फोन किये लेकिन वो मेरा फोन उठाई ने रहे उनके घर पे भी ताला लगा है रिष्टेदारों को भी उनके बारे में कुछ पता नहीं है समझ में नहीं आ रहा मैडम हो कहां चले गए चाचू एमेले तो काफी टेंशन में लग रही है चलाओ नमस्ते सर्थ ये रिंग का टाइम हो गया है आपका वकील अब तक क्यों नहीं आया है पता नहीं साहर तो आपकी तरफ से एविदेंस कौन पेश करेगा सारे एविदेंस लॉयर के पास है साब कोई वकील नहीं और कोई एविदेंस भी नहीं इस तरह आप कोट का कीमती वग बरबात कर रहें और कुछ नहीं इसलिए मैं इस केस को डिस्मिस एक्सक्यूज मी सर्ण हमें लीव उफ एपसंस ग्रांड कीजिए मैं इसकी अथोरेटी आपको नहीं दे सकता वकील चाहिए चाचा उटो केस आप लड़ेंगे उठ जाओ एक क्या बक्राइब डिसाइड हो गया चला ओफिचल अनांस्मेंट करो लेकिन शुरू कैसे लूँ लीव उफ एपसंस मांगो और एविदेंस का क्या एविदेंस आ जाएगा सबूत और गवाल आना मेरा काम है चला वीव एविधेंस आएविडेंस केस लड़ने दो इंको कैस लड़ने दो मिरंदर को ॉश्यारी कि वीदेंस की उचलननका दो गामोश अब्जेक्शन यॉर अउनर किसी भी केस में क्या चाहिए सबूत और गवाह चाहिए नियाय मिलेगा मगर कब जब गुना थाबित हो लेकिन अखबार में हैड्लाइन शपने से या किसी न्यूस चानल के कहने से या लोगों के आवाज उठाने से या किसी एक मेले के सबूर्ट से के इसका फैसा नहीं होता जच साफ जच साफ रात को अगर रेप हो तो अगली सुबा लड़की छे मेने की प्रेगनेंट नहीं होगी याप भी जाते हैं प्रेगनेंट येस, आप इसे रेप कह रहे हैं, जिस दिन रेप वाश, शी वाश सिक्स मॉन्स प्रेगनेंट, ये रही पोस्टमोडम रेपोर्ट, लड़की का चाल चलन ठीक नहीं था, उसे एक नहीं, दस बार होटेल के रूम से कॉंस्टेबल ने गिराफ्तार किया था, ये सर, ये बात बिल्कुल सच है सर, हमने उसे दस बार अरेस्ट किया, लेकिन उसने हमसे रिक्वेस्ट किये कि हम उसके माबाप को ना बताएं, इसलिए एक ही बार कंप्लेंट कीजिए सर, मेरी बेटी थी वो, उस पर ऐसे घिनोने इल्जाम मत लगाईए, आपसे भीग बहुत अच्छी थी मेरी बेटी, हम ये केस वापस ले लेंगे, है और तुम्हारे कहने से नहीं चलता, आपने देखा जट साब, जब रास खुलने लगा, तो मगरमच के आसू बहाने लगे, इन्हें फसाने के पीछे, इनका एक खास मोटिव था, मेरा क्लाइंट बिजनस इनकी बेटी धंदा करती थी, विरेंदर को ब्लैक मेल करके उससे मोटी रखम एटा चाती थी, सारे एविडेंस भी यही कहते हैं, और ये ना सिर्व मेरा दावा है, इस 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 दी ओनली तुरूथ समाज के नाम पर कलंग है ये रखी, और किसे पता, शायद इसके माबब नहीं से इस काम में चोगा हो, इस शहर की गंदगी है ये ऐसे लोगों को इस समाज में रहने का कोई हथ नहीं है, जच साफ कोट दा कीमती वक्त बरबाद करने और एक निर्दोश इंसान पर जूटा आरुक लगाने के जुर्म है, ये कोट आपको दोशी मानता है, तकेस इस डिस्मिस्ट है चला आजा आजा जजा आजा आजा आरे। है को एक अर्ण में को एकीमन है, थिएैंसे आ है, बनाज में तस्ट अामा यैlem कोटते है, ये ऐसे घलाओव czym ओबवीएमित्ने ऊल्यों आर jest उलाएल, एक बांवामी हैं आपने आपने मेरी बेटी बच्छल नहीं नहीं आपको कुछ नहीं होगा चाचा जीब निकाल लिया हॉस्पिटल जलते हैं चाचा गाड़ी स्टार्ट करो हमें इन्हें बचाना होगा चाचा चलो जल्दी करो चाचा चाचा गाड़ी स्टार्ट करो इन्हें हॉस्पिटल ले जाना है जल्दी करो अब कुछ नहीं हो सकता क् वह मर चुक है बटा यह बटाल वकीर सार आपको नहीं लगथा कि फेसला गलत है जच की क्या उका जो हमारे खिला फैसला दे पैसे वाले कानून को अपनी जेब में रखते हैं आपने जज को खरीब लिया था चासे ज़रा इने पकड़ो क्या क्या बोला हूँ अरे कुछ नहीं है यासे अरे मेरी पासों नहीं पढ़ना है इन सब में चाचा उसने अभी क्या बोला था अरे मेरी बात को समझने की कोशिश कर यह धनुश के आदमी है केस तुम जीट चुके अब क्यों आयो यह आपने जमीन के जो पेपर्स मांगे थे वो में लेकर आया हूँ तेर्थो कॉफी ले आओ आओ मेरे साथ तीन सो एकर जमीन में से आपने सिर्फ दाइस सो एकर जमीन क्यों ली यह समझ में लिए आया बाकी के पचास एकर मेरे वाच्मेन के लिए है कैसे हुआ यह एक यह यह था इकॉन तुझे रेप करने का लाइसंस मिल गया हुआ अब जो तेरे जीमा है तुखर बागी सब मैं समालोई है लब यो ब्रदर एंजॉआइए को एक इसको ट्राइकर आइकर थास्त है कर दो जुआ कर दो